सभी साथियों को नमस्कार। साथियों, आज अपन एक चर्चा करेंगे खास करके भेड़ और बकरी से संबंधित, क्योंकि अपन प्रेजेंट टाइम में अपन देख रहे हैं पूरे भारतवर्ष के अंदर मौसम में बहुत ज्यादा बदलाव हो रहा है। कहीं पे कभी धूप निकल रही है, कहीं पे कभी अचानक से बारिश आ रही है, यानी मौसम में अचानक बदलाव हो जाने की वजह से तमाम तरह के पशुओं में बहुत तरह के इश्यूज आने लगते हैं। और खास करके यदि अपन भेड़ और बकरी के अंदर बात करें, या हमारे जो साथी भेड़ और बकरी पालन का काम कर रहे हैं, चाहे कोई ट्रेडिशनल तरीके से कर रहा हो या कोई कॉमर्शियल तरीके से यानी स्टॉल फीडिंग पे काम कर रहा है, तो भेड़ और बकरियों में खास करके बारिश के सीजन में बहुत ज्यादा अपने को समस्याएं देखने को मिलती है। और या अपन यूं कहें कि जब मौसम में परिवर्तन आता है तो मौसम में परिवर्तन के साथ साथ में भेड़ बकरियों में अपने को बहुत सारी तमाम समस्याएं देखने को मिलती है। तो ये किस तरह की समस्याएं हो सकती है, कौन कौन सी ऐसी दिक्कतें हैं जो आपको या अपन सबको बारिश के मौसम में आ सकती है, और इसका कैसे अपन उपाय करें, क्या अपने को इसका निदान करना चाहिए, तो इन पे अपन आज का वीडियो लेकर के आए हैं। तो सबसे पहला तो ये है कि अब बारिश का जैसे सीजन शुरू हो रखा है, कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहां पे अभी जस्ट बारिश होना शुरू हुई है, या कुछ ऐसे भी क्षेत्र हैं जहां पे बारिश अभी होना शुरू होने वाली है। तो अपने को सबसे पहले तो ये ध्यान खास करके भेड़ और बकरियों में ध्यान देना है कि बारिश के मौसम के अंदर जो अपन चारा भेड़ और बकरियों को खिलाते हैं वो गीला नहीं होना चाहिए, क्योंकि गीला चारा यदि अपन भेड़ और बकरी को खिला देंगे तो उसकी वजह से उसके पेट में जो भोजन का पाचन होना था वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाएगा। और खास करके जब सूखा चारा जो अपन ड्राई मैटर खिलाते हैं वो यदि पानी से गीला हो जाता है तो उसकी वजह से पेट के अंदर बदहजमी की, या जिसे बोलते हैं कॉन्स्टिपेशन की, या कुछ लोग लोकल भाषा में बंद के नाम से भी बोलते हैं, ये समस्याएं सबसे ज्यादा अपने को देखने को मिल सकती है। तो इससे बचने के लिए अपना सबसे मेन यही है कि अपने को सूखा चारा जो भी अपन भेड़ और बकरी को खिलाते हैं वो सूखा होना चाहिए, उसमें बहुत ज्यादा नमी या गीला नहीं होना चाहिए, या अपन यूं कहें कि बारिश से भीगा हुआ चारा भेड़ और बकरी को कभी भी नहीं खिलाना चाहिए। दूसरा, यदि अपन बात करते हैं कि ये ऐसे बारिश के सीजन में जब मौसम में नमी बढ़ जाती है, जब मॉइस्चर ज्यादा होती है, तो उस समय भेड़ और बकरियों में खास करके बीमारियों का प्रकोप भी ज्यादा अपने को देखने को मिलता है। या अपन यूं कहें कि मौसम में जब बदलाव होता है तो उस समय बीमारियां है वो ज्यादा देखने को मिल सकती है, या पेट के जो कीड़ों की समस्या आती है वो भी इस तरह के सीजन के अंदर ज्यादा अपने को देखने को मिलती है। और बीमारी में भी जैसे ऐसे तो अनेकों बीमारियां हैं, पर सबसे ज्यादा यदि अपन बात करते हैं तो दो ऐसी प्रमुख बीमारी हैं जिनका अटैक भेड़ बकरियों में इस सीजन में सबसे ज्यादा होता है। सबसे पहली तो है खुरपक्का एवं मुंहपक्का जिसे बोलते हैं, कुछ लोग उसे पक्का भी बोलते हैं, कुछ खंगवा इस तरह से बोलते हैं, या साइंटिफिक भाषा में यदि बात करें तो एफ Foot and mouth disease. FMD एक वायरस के द्वारा फैलने वाली बीमारी है, वायरल डिजीज है। तो ये भेड़ और बकरियों में इस सीजन में जब ज्यादा मौसम में नमी होती है उस समय फैलता है। इसके पीछे रीजन ये है कि या तो नीचे बहुत ज्यादा गीला आपके यहाँ पे आ, मिट्टी है या बारिश की वजह से कीचड़ हो रखा है, उसकी वजह से भी ये आगे से आगे फैलती है। तो एक ये बीमारी सबसे प्रमुख है। दूसरी यदि अपन बात करें ईटी जिसे कहते हैं, यानी फिड़किया, इंटेरोटॉक्सिमिया जिसे कहते हैं, ये एक बैक्टीरियल डिजीज है भेड़ और बकरियों की। ईटी यानी एक बैक्टीरिया के द्वारा फैलने वाली बीमारी है, जीवाणु के द्वारा फैलने वाली बीमारी है। और जब बारिश के समय में कच्ची घास जमीन से या भूमि से जब निकलती है, कच्ची घास का अंकुरण होता है और उस छोटी घास को जिसमें नमी की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, उसको भेड़ और बकरियां यदि एक साथ ज्यादा मात्रा में खा लेती है तो उसकी वजह से उसके पेट के अंदर, उसकी आंत के अंदर जहर जैसा बनने लग जाता है, जिसे ईटी या फिड़किया के नाम से जाना जाता है। तो ये समस्या भी इस सब समय या जब बारिश का समय होता है, बारिश का मौसम होता है, मानसून का मौसम होता है, उस समय अपने को बहुत ज्यादा देखने को मिलती है। तो अब यदि किसी पशुपालक को यह है कि इससे अपन बचें कैसे, इसका अपन उपचार कैसे करें, बीच बीच में अपन साथ में उपचार की भी बातें कुछ करते जाएंगे, बाकी अपन उपचार की निदान की जो बातें हैं वो लास्ट में ज्यादा करेंगे। तो अपने को यदि ईटी का डर है, अपने को फिड़किया का डर है, तो उससे सबसे मेन ये है कि अपने को बिल्कुल कच्ची घास इस सीजन के अंदर भेड़ और बकरियों को यदि चाहे अपन ओपन ग्रेजिंग के लिए लेकर के जाते हैं या अपन स्टॉल फीडिंग पे काम करते हैं, तो बिल्कुल कच्ची घास से अपने को अपने पशुओं को बचाना चाहिए। दूसरा ये है कि जो गंदा पानी है जोहड़ में, गंदे नाली के अंदर या बाहर गलियों में जो पानी बह रहा है, उसको भेड़ और बकरियों को नहीं पिलाना चाहिए, उसकी वजह से भी बीमारियां वो फैलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। दूसरा फिर यदि दूसरी बीमारी की, तीसरी बीमारी की यदि अपन बात करते हैं तो इस सीजन के अंदर जैसे ही नमी ज्यादा बढ़ती है, गिलापन बढ़ता है, कीचड़ बढ़ता है, तो मच्छरों का प्रकोप भी बहुत ज्यादा होने लग जाता है। तो मच्छरों की वजह से भी कई ऐसी बीमारियां हैं जिनका फैलने का डर रहता है। और यदि चौथी यदि अपन बात करें तो भेड़ और बकरी का जो उसका शेड है, उसका जो घर है, उसके अंदर नमी की वजह से, मॉइस्चर ज्यादा होने की वजह से अमोनिया गैस ज्यादा बनने लग जाती है। जब वो पेशाब करती है, जब वो मींगणी यानी ड्रॉप्स करती है, तो उसकी वजह से अमोनिया गैस है वो ज्यादा बनने लग जाती है। और ये ज्यादातर वहां होता है जहां बिल्कुल कॉम्पैक्ट हाउस होता है, यानी एक बिल्कुल बंद भेड़ बकरियों का जो घर होता है जिसमें ज्यादा वेंटिलेशन नहीं होता, उसमें ये चीज अपने को ज्यादा देखने को मिलती है। तो उसकी वजह से अंदर का इन्वायरमेंट पूरा का पूरा ऐसे स्मेल वाला बदबूदार रहता है और उसकी वजह से बड़े पशुओं में भी इश्यू आता है। बाकी जो छोटे बच्चे हैं उनके अंदर निमोनिया बनने की समस्या भी उसकी वजह से ज्यादा होती है। तो इसका भी अपने को ध्यान रखना है कि ऐसे बारिश के सीजन में अपने आवास के अंदर वेंटिलेशन की भी व्यवस्था है वो प्रॉपर तरीके से रहनी चाहिए। इसके साथ साथ यदि अपन बात करते हैं कि छोटे बच्चों के अंदर सर्दी भी लग सकती है, कई बार जैसे भेड़ या बकरी का बच्चा गीला हो गया बारिश की वजह से या बहुत ज्यादा ठंड हो गई और साथ में हवा भी चल गई, तो उसकी वजह से निमोनिया आदि के लक्षण भी बच्चों के अंदर है वो देखने को मिल सकते हैं। और खास करके जब बड़ा पशु है तो उसमें तो चलो फिर भी इम्यूनिटी होती है, वो उस स्ट्रेस को झेल जाता है, जबकि छोटा बच्चा है, महीने का, दस दिन का, पंद्रह दिन का बच्चा है, तो उसके अंदर इश्यूज ज्यादा आते हैं। उसके अंदर इतनी बॉडी के अंदर इम्यूनिटी नहीं होती जिसकी वजह से बीमारियां उसको जकड़ लेती है, ज्यादा उसको कमजोर कर देती है और उसके बाद में बच्चा है वो मरने के कगार पे भी आ सकता है। तो इसीलिए जैसे अपन सर्दी के समय में छोटे बच्चों का ध्यान रखते हैं या बकरियों का, भेड़ों का ध्यान रखते हैं, ठीक इसी तरह से अपने को जब बारिश का सीजन होता है या जब मौसम में बदलाव होता है तो उस समय भी अपने को बच्चों का और बड़े पशुओं का भी खास करके ध्यान है वो रखना चाहिए। इसके बाद यदि अपन बात करें कि उपचार क्या है, इस मौसम से भेड़ बकरियों को कैसे बचाएं या इस बदलते मौसम में ये जो तमाम तरह की नुकसान हो सकते हैं इनसे अपन कैसे बचें, उपचार जो साधारण भाषा में यदि अपन बात करें या कुछ देसी उपचार किस तरह के हो सकते हैं उनका यदि अपन यूज करें तो इस तरह की बीमारियां और आदि सब लगने के चांसेस कम हो। तो उस पे यदि अपन बात करें, सबसे पहला प्रमुख है कि अपने को भेड़ और बकरियों के लिए आवास की प्रॉपर पर्याप्त व्यवस्था होनी चाहिए। उनके लिए एक घर, एक शेड, एक छत उनके लिए पर्याप्त होनी चाहिए ताकि वो गीली ना हो सके बारिश के समय में, शेड के नीचे जाकर के अपने आप को बचा सके। दूसरी यदि अपन बात करते हैं, शेड है वो गीला नहीं होना चाहिए, यानी बारिश की वजह से नीचे का पूरा फर्श है वो गीला हो जाएगा तो उसकी वजह से ये बीमारियां और ये सब समस्याएं बढ़ने लग जाएगी। तो नीचे से सूखा अपने को रखना है, बाई चांस थोड़ा बहुत गीला हो गया तो अपने पास में एक मिट्टी का स्टोर, सूखी मिट्टी या बालू मिट्टी, या वो भी नहीं है, कुछ एक ऐसे क्षेत्र हैं जहां पे बालू मिट्टी नहीं है, खैर Rajasthan के अलावा यदि अपन बात करते हैं तो अपने जो लकड़ी की जो राख होती है, हारे की जो राख है या घर में चूल्हा जलाते हैं उसकी लकड़ी की जो राख है वो सबसे शानदार अपन उसमें सूखा करने के लिए भी काम में ले सकते हैं। दूसरा, राख के अंदर मैं आपको ये भी बता दूं कि राख के अंदर पोटेशियम जो होता है वो भी उसमें अच्छी लगभग दो से तीन परसेंट उसके अंदर पोटास होता है राख के अंदर, तो एक वो भी काम करेगा, उससे बीमारियां भी नहीं फैलेगी। और दूसरा, यदि बाई चांस कोई छोटा बच्चा या बकरी उसको लिक करेगी, यानी बाई चांस यदि चाटेगी भी तो भी वो कोई पशु को नुकसान भी नहीं पहुंचाएगा। तीसरा सबसे मेन ये है कि अपने जो आवास की जो नीचे की मिट्टी है या अपने शेड के या अपने बकरी फार्म के अंदर नीचे की जो मिट्टी है वो प्रत्येक छह महीने के अंदर अपने को चार से पांच इंच की मिट्टी यदि छह इंच तक पॉसिबल हो पाए तो अपने को मिट्टी बदल देनी चाहिए। यानी साल में अपने को कम से कम दो बार अपने शेड की मिट्टी को बदल देना चाहिए। अंदर की जो मिट्टी है उसे निकाल करके बाहर डालें और बाहर की अच्छी मिट्टी को ला करके अपने शेड में डालें, क्योंकि अनेकों ऐसी बीमारियां हैं जिनके एग्स है वो उस मिट्टी के अंदर पनप जाते हैं और उसमें धीरे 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 वो ग्रोथ करके और आगे अनेकों बीमारियों को निमंत्रण है वो दे सकते हैं। तो अपने को आवास सूखा रखना चाहिए, उसकी मिट्टी को बदलते रहना चाहिए साल में कम से कम दो बार। और खास करके जब ये सीजन आता है, बारिश का जब सीजन आता है, तो उस समय अपने को मिट्टी बदलना सबसे ज्यादा नितांत आवश्यक होता है। दूसरी उसके आगे की यदि अपन बात करें तो अपने को जो चूना आता है, चूना यानी कड़ी जिसे बोलते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट जिसे अपन बोलते हैं या कुछ बुझा हुआ चूना जिसे बोलते हैं, तो चूने का छिड़काव अपने शेड के अंदर या अपने बकरी फार्म के अंदर या कोई साथी डेयरी फार्म भी कर रहा है या कोई पोल्ट्री फार्म भी कर रहा है, तो उसके अंदर प्रत्येक सात से दस दिन में अपने को एक बार चूने का छिड़काव है वो कर देना चाहिए। जैसे आपके पास में बीस बाई बीस का शेड है तो उसमें पाव भर चूने का भी हल्का हल्का यदि आप छिड़काव कर दोगे तो भी उससे चूना एक डिसइंफेक्टेंट का काम करता है, यानी सरफेस को साफ करने का काम करता है, जो उस पर जीवाणु है, जो उस पर बैक्टीरिया, उनको खत्म करने का काम करता है। साथ ही साथ में ये उस चूने को यदि अपना बच्चा या बकरी बाई चांस थोड़ा बहुत चाट भी लेगी तो उसके अंदर कैल्शियम का भी एक अच्छा सोर्स है, तो कैल्शियम भी उससे मिल सकता है, उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो चूने का छिड़काव अपने को पर्याप्त मात्रा में और समय अनुसार अपने को करते रहना चाहिए। और खास करके जब मौसम में नमी ज्यादा होती है तो इस समय चूने का एक दूसरा फायदा ये भी है कि चूने का छिड़काव करने से अपने जो पशु के पैरासाइट्स होते हैं, चीचड़ है या इल्ली है या दूसरे जो पैरासाइट हैं, वो जमीन पे चले जाते हैं उतर उतर के पशु के शरीर से। तो जमीन पे जब अपन चूने का छिड़काव करेंगे तो वो भी वहां से दूर चले जाएंगे या वो खत्म हो जाएंगे। इसके बाद यदि अपन बात करें कि अपना जो शेड है पशुओं का या अपना भेड़ बकरियों का जो आवास है उसमें पानी की निकासी पर्याप्त मात्रा में अपने को करनी चाहिए। पानी यदि नहीं निकलेगा तो फिर वहां पे कीचड़ और गंदगी होने की समस्या है वो ज्यादा रहेगी। शेड के आसपास का जो एरिया है वो सूखा होना चाहिए, वहां पे भी गिल्ली, ज्यादा गिल्ली मिट्टी या जल भराव वाली कंडीशन है वो नहीं होनी चाहिए। आसपास में मच्छरों का प्रकोप भी यदि है तो उसके लिए अपने को भेड़ बकरियों के आवास से एक, एक तरफ अपने को भेड़ और बकरियों को करके या साइड से बाहर निकाल करके शाम के समय में उसमें साइपरमेथ्रिन है या फ्लूमेथ्रिन है, इन दवाओं का अपन यूज जो है वो छिड़काव के लिए भी कर सकते हैं, ताकि पशुओं के एक्सटर्नल पैरासाइट यदि बाहर हैं, जमीन पे है, दीवारों पे है, तो वो भी खत्म हो जाएंगे और मच्छर भी खत्म हो जाएंगे। और साथ ही साथ में यदि अपने आसपास के क्षेत्र में 100-200 मीटर तक कहीं जल भराव वाली कंडीशन है तो उस पर भी अपने को वो स्प्रे कर देनी चाहिए, ताकि वहां के मच्छर है वो बिल्कुल खत्म हो जाए और इस समय अपन बीमारियों से बच सकें। तीसरी यदि अपन सबसे महत्वपूर्ण बात करते हैं कि जब बारिश का मौसम आता है या जब मौसम में बदलाव आता है तो उस समय अपने को पशुओं की डीवर्मिंग करना सबसे ज्यादा जरूरी है। यानी पेट के कीड़े मारने के लिए जो दवाई देते हैं वो उपयुक्त बिल्कुल ये समय होता है मानसून के सीजन से पहले, या अपन यूं कहें कि जून के महीने में अपने को या जुलाई के फर्स्ट वीक के अंदर अपने को डीवर्मिंग है वो सभी तरह के पशुओं में कर देनी चाहिए, ताकि पेट के कीड़े हैं वो खत्म हो जाएंगे तो उसके बाद में दूसरी समस्या है वो बहुत कम हो जाएगी। तीसरी जो बात है वैक्सीनेशन। जैसे अपन ने पहले बात की थी कि दो बीमारियों का प्रकोप है वो ज्यादा हो सकता है, एक तो फिड़किया और दूसरी खुरपक्का एवं मुंह पक्का। तो खुरपक्का और मुंह पक्का बीमारी का भी वैक्सीनेशन अपने को साल में दो बार करना होता है। तो एक जो समय है वो बिल्कुल अभी बिल्कुल स्ट्रिक्ट समय अभी अपन कह सकते हैं, क्योंकि जून लास्ट और जुलाई के पहले सप्ताह के अंदर अपने को वैक्सीनेशन है वो एफ एम डी का कर देना चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे मौसम में नमी बढ़ती है तो एफ एम डी होने के चांसेस है वो बढ़ जाते हैं। तो इसीलिए अपने को इस समय पे यदि किसी साथी ने मई जून के महीने में एफ एम डी कर दी है तो वो सबसे बढ़िया है, और बाई चांस नहीं भी की है तो अभी इस समय यदि अपन एफ एम डी वैक्सीनेशन कर देंगे तो अपन भेड़ और बकरियों को उस बीमारी से बचा सकते हैं। दूसरी जो बीमारी थी ईटी जिसका नाम था या फिड़किया, तो फिड़किया का वैक्सीनेशन करने का भी अभी बिल्कुल सही समय है। पर ध्यान ये अपने को हमेशा रखना चाहिए कि वैक्सीनेशन करने से पहले अपने को डीवर्मिंग करना सबसे ज्यादा जरूरी होता है। ये ना हो पहले आप वैक्सीनेशन कर रहे हैं उसके बाद आप डीवर्मिंग कर रहे हैं। डीवर्मिंग आपने कर दिया, उसके 10 या 15 दिन यदि आप निकाल पाओ तो 10 से 15 दिन के बाद में आप उस पशु को वैक्सीनेशन करिए, बीमारी का जो टीका है वो लगाइए। और दोनों टीकों के बीच में जैसे एफएमडी और ईटी दोनों के बीच में अपने को 15 दिन का गैप है वो रखना है। ये नहीं है आज अपन ने एफएमडी लगाया है और कल अपन ने ईटी की वैक्सीनेशन की है, तो दोनों के बीच में अपने को एक पर्याप्त जो गैप है वो भी रखना आवश्यक होता है। इसके बाद यदि अपन बात करें कि चारे और दाने का जो अपन पशुओं को चारा और दाना खिलाते हैं उस पे विशेष ध्यान रखना चाहिए। जैसे शुरू में ही अपन ने चर्चा की थी कि भेड़ और बकरियों को बारिश में गीला चारा नहीं खिलाना चाहिए, तो सूखा चारा उनको ऑफर करना चाहिए, खाने के लिए सूखा चारा देना चाहिए। और यदि आप जंगल में लेकर के जाते हैं, ताजा तुरंत बारिश होकर के रुकी है और गीला चारा जिस पे हरा चारा है, जिस पे बारिश का पानी है गिरा हुआ, तो पहली बात तो यह है कि भेड़ बकरी उसे खाना कम पसंद करती है और बाई चांस यदि भूखी है खा भी लेगी तो वो भी नुकसानदायक होता है, तो उससे भी अपने को बचना चाहिए। इसके बाद दाना जो अपन भेड़ बकरियों को खिलाते हैं, दाना ऐसा होना चाहिए जिसके अंदर प्रोटीन की मात्रा अच्छी हो और प्रोटीन के साथ साथ में उसमें कार्बोहाइड्रेट यानी ऊर्जा की भी मात्रा हो, ताकि उसके शरीर में कुछ एनर्जी बनी रहे, जिसकी वजह से शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता एंटीबॉडीज है वो डेवलप हो सके। तो ये अपने को ध्यान रखना ज्यादा जरूरी है। एक भेड़ और बकरी को लगभग 200 से 250 ग्राम यदि अपन दाना खिला पाते हैं तो उससे उसके स्वास्थ्य, उसका स्वास्थ्य है वो सही बना रहेगा और उसके उत्पादन स्तर है वो भी अच्छा बना रहेगा, उस पर इस मौसम का विपरीत प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसके बाद यदि अपन बात करते हैं, एक चीज सबसे महत्वपूर्ण है और कोई भी उस चीज को नहीं बताता और पशुपालक उससे उसे छोड़ने की कोशिश करता है। आपने देखा होगा कि जो साथी स्टॉल फीडिंग पे पर्टिकुलरली काम करते हैं, यानी एक शेड बना करके कॉमर्शियल तरीके से भेड़ बकरी पालन का काम करते हैं, उनके 99% ये इश्यू आता है कि उनके भेड़ और बकरियों के जो खुर हैं, हुप्स हैं, वो ज्यादा बढ़े हुए रहते हैं, वो ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो उन खुर खुर की यानी हुप्स की जो ट्रिमिंग है, उनकी जो कटिंग है, वो अपने को बरसात के सीजन से पहले करवा लेनी सुनिश्चित कर लेनी चाहिए। क्योंकि जब बारिश का समय आता है, कीचड़ होता है और कीचड़ के अंदर, गिले के अंदर उसके यदि हुप्स बढ़े हुए हैं तो वो पहले से ही अच्छे से नहीं चल पाता पशु, उसे दिक्कत रहती है और फिर उसके अंदर इन्फेक्शन होने लग जाता है। तो उसकी वजह से लंगड़ा करके चलती है, चलने में असमर्थ हो जाती है। कई बार जो जंगल में भी लेकर के जाते हैं उनके अंदर भी ऐसे देखा गया है कि हुप्स यदि ज्यादा बढ़े हुए हैं, खुर ज्यादा बढ़े हुए हैं, तो उनके अंदर ये समस्याएं आने लग जाती है, खुर नीचे से गलने भी लग जाता है, उसमें इन्फेक्शन होने लग जाता है। तो खुर की ट्रिमिंग भी भेड़ जैसे गाय भैंसों में करते हैं उसी तरह से अपने को भेड़ बकरियों के अंदर भी इस बात का भी विशेष ध्यान रखना है, वो बहुत ज्यादा जरूरी होता है। खुर के साथ साथ में अपने को ये भी ध्यान कर लेना चाहिए कि भेड़ बकरी के शरीर पे बिल्कुल छोटे बाल ना हो बारिश के सीजन में खास करके, क्योंकि कई साथी है वो उनकी बालों की ट्रिमिंग करते हैं, तो जस्ट तुरंत अपने को नहीं करनी चाहिए। यदि किसी को ट्रिमिंग करनी होती है तो आप अप्रैल के महीने में ट्रिमिंग कीजिए, ताकि जब बारिश आती है तो तब के बीच में लगभग 50 से 60 दिन का यानी लगभग एक आइडियल दो महीने का गैप आ जाता है, जिसकी वजह से शरीर पे है वो अच्छे से बाल पशु के दोबारा आ जाते हैं, जिससे कोई पशु को समस्या ना हो। तो ये बेसिक बेसिक कुछ एक ऐसी सावधानियां हैं, इनका यदि ध्यान पशुपालक रखता है या इनका आप सभी भेड़ और बकरी पालक साथी, चाहे आप ट्रेडिशनल तरीके से भेड़ बकरी पालन का काम कर रहे हैं या आप कॉमर्शियलाइजेशन की तरफ भेड़ बकरी पालन को लेके जा रहे हैं, आप स्टॉल फीडिंग पे भेड़ बकरी पालन कर रहे हैं, तो ये सारी चीजें अपने को ध्यान रखना ज़्यादा जरूरी है। साथ ही साथ में मैं ये भी आपको बताऊंगा कि इस मौसम के अंदर खनिज लवण भेड़ और बकरियों को, चाहे कोई सा भी पशु हो, पर भेड़ बकरी को खनिज लवण देना गाय भैंस की इतना जितना गाय भैंस को जरूरी है उतना ही भेड़ बकरी को भी जरूरी है। क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि इस मौसम में अनेकों ऐसी बीमारियां हैं जिनके फैलने का डर है वो पशुओं में रहता है। तो खनिज मिश्रण यदि अपन खिलाएंगे तो पशु के शरीर में मालन्यूट्रिशन नहीं होगा, यानी पोषक तत्वों की कमी से कोई बीमारी नहीं आएगी। और साथ ही साथ में अपन नमक भेड़ बकरियों को सेंधा या काला नमक यदि उनको ऑफर करते हैं, उनके बाड़े में या उनके साइड में 24 आवर रखते हैं, तो उनको अपनी मर्जी के अनुसार से वो नमक को चाटती जाएगी, जिसकी वजह से शरीर में आयोडीन की जो कमी थी वो पूरी हो जाएगी। और आयोडीन की जब पूर्ति हो जाएगी तो ज्यादातर साथियों ने ये भी देखा होगा कि यदि नमक नहीं खिलाते हैं तो उनके शरीर पे, उनके गले के अंदर, उनकी गर्दन पे या पशुओं के पीठ पे, पेट पे गांठें होने लग जाती है। एक बार टाइट गांठ होती है और बाद में धीरे धीरे दो महीने बाद में वो टूट करके और उससे मवाद निकलता है। तो वो समस्या यदि आप नमक खिलाओगे तो उससे 99% उसका कंट्रोल है वो संभव है। और उस समस्या का यदि आप खनिज लवण खिलाते हो तो भी 99% उसका निदान है वो किया जा सकता है। उसके अलावा भी पेट के पाचन से संबंधित यदि कोई इश्यू है, जैसे बारिश के सीजन में बाई चांस कोई भेड़ बकरी गिला चारा खा गई या बारिश की वजह से जुगाली नहीं कर पाई, ऐसा कुछ हुआ, उसको आप नमक रेगुलर खिला रहे हो तो भी पेट का पाचन तंत्र है वो सही से बना रहेगा। पानी की यदि अपन बात करते हैं, क्योंकि बारिश से भेड़ बकरी गिला होने से बचती है और बारिश के समय में भेड़ बकरी पानी पीना भी कम कर देती है, तो पशुओं को पानी अच्छा पिलाएं, इसके लिए अपने को ये ध्यान रखना ज्यादा जरूरी है कि जब पानी कम पशु पी रहा है तो उसके अंदर पानी में यदि या तो अपन गुड़ मिला दें ताकि गुड़ की वजह से पानी है वो पशु अच्छे से पीता रहे, या उसमें अपन लीवर टॉनिक मिला दें तो लीवर टॉनिक की वजह से ही पशु के शरीर के अंदर, लीवर के अंदर जब लीवर टॉनिक जाएगा तो वो भी बीमारियों से बचाने का काम करेगा। और अनेकों तरह की ऐसी बीमारियां हैं जो पशु के शरीर में कमजोरी की वजह से उत्पन्न होती है, तो लीवर टॉनिक आप देंगे तो उनसे भी बचाव हो जाएगा और साथ साथ में पशु है वो पानी भी अच्छे से पीता है। लीवर टॉनिक का हमेशा अपने को ध्यान रखना चाहिए कि लीवर टॉनिक कभी भी रेगुलर नहीं देना है। आपने पांच दिन लीवर टॉनिक दे दिया, उसके पंद्रह दिन आप गैप दे दो, फिर पंद्रह दिन बाद फिर आप उसे पांच दिन है वो कंटिन्यू लीवर टॉनिक देना चाहिए। तो ये बेसिक बेसिक भेड़ बकरी पालन से संबंधित ऐसी बातें हैं जिनका यदि आप साथी ध्यान रखते हो तो अपन भेड़ बकरी पालन को घाटे की बजाय अपन मुनाफे की तरफ लेकर के जा सकते हैं और उससे अच्छा अपन अच्छा रिटर्न, अच्छी इनकम प्राप्त कर सकते हैं। ये सब बातें इसलिए भी जरूरी है क्योंकि अभी अधिकतर भेड़ और बकरियां अभी गाभिन है, तो यदि इस तरह की छोटा सा भी कोई इश्यू यदि बारिश की वजह से भेड़ बकरियों में उत्पन्न हो जाता है तो उसकी वजह से ज्यादातर कोई छोटा सा इश्यू आ सकता है, पर उसकी वजह से भेड़ और बकरियों में अबॉर्शन की समस्याएं यानी बच्चा गिराने की समस्याएं भी हो सकती है। तो इसीलिए ये सारे छोटे छोटे पॉइंट हैं, पर ये छोटे छोटे पॉइंट अपने लिए या अपने फार्म के लिए, अपने फार्म की सफलता के लिए एक टर्निंग पॉइंट भी हो सकता है। तो इन सब चीजों को अपने अपने को ध्यान में रखना है। इसी तरह से यदि कोई साथी डेयरी फार्मिंग करता है तो डेयरी फार्मिंग के अंदर भी ठीक इसी तरह से ये सारी बातें फॉलो अपने को करनी चाहिए। तो आज की जो क्लास थी आप सब साथियों की वो इतनी ही। आगे अपन फिर किसी नए टॉपिक के साथ में, किसी अच्छी जानकारी के साथ में आप लोगों, आप साथियों तक अच्छी जानकारी हम लेकर के आने की कोशिश करेंगे। तब तक आप सभी साथियों से मैं इजाजत लेता हूं और आप सभी साथियों का बहुत अच्छा सहयोग मिल रहा है, जिसकी वजह से हम इतने पॉजिटिवली और इतनी अच्छी अच्छी जानकारी लेकर के आ पा रहे हैं। आप यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में हमें बताएं कि किस तरह की जानकारी आपको चाहिए और क्या हम जो जानकारी आपको दे रहे हैं ये आपके लिए सफिशियंट है या इससे भी ज़्यादा कुछ और आपको जानकारी या, या नॉलेज चाहिए, या आपको कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे पशुपालन से संबंधित, चाहे भेड़ पालन, बकरी पालन, गाय पालन, भैंस पालन, मुर्गी पालन, पिग फार्मिंग, किसी भी संबंधित विषय से संबंधित आपको कोई इशू हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता सकते हैं। हम जल्द ही कोशिश करेंगे कि आपकी उस समस्या का निवारण हम जल्द से जल्द कर पाएं। तो आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।